नमस्कार दोस्तों मैं डक्टर भी प्रजापति आज बहुत अच्छा वीडियो आपके बीच में ले करके आया हूं है जी हाँ दोस्तों वीडियो कोई स्किप मत करिएगा पूरा वीडियो देखेगा बहुत अच्छा वीडियो है और सबकेर में प्राब्लम्स आ रही है जिसके वज़े से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और बहुत अच्छा सलूशन है दोस्तों है तो औरत की बिमारी के लिए लेकिन बहुत ही अच्छा वीडियो है तो प्लीज दोस्तों स्किप मत करिएगा मेरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिएगा दोस्तों आज मैं अपने वीडियो में ये बताने वाला हूँ कि औरतों के बच्चेदानी में सूजन आ जा रहा है यूट्रस में सूजन आ जा रहा है और बहुत जल्दी आपरेशन भी करवाना पड़ जा रहा है बहुत सारी गरबडियां हो जा रही है ब्लेडिंग ज्यादा होने कोड़ करके जिहां दोस्तों यदि कैंसर की विबारी है तो नहीं ठीक हो सकती है वो मेरे बसकी बात नहीं है ये दवा कैंसर में काम नहीं करेगी बाकी किसी भी गड़बड़ी में बच्चेदानी की किसी भी प्रॉब्लम में ये दवा खाई जा सकती है और बहुत अच्छ सूजन आजाता है सरविक्स में सूजन आ जाता है और बच्चेदानी में इंफिक्षन बना रहता है दोस्तों बच्चेदानी में सूजढ आ जा रहा है तो दोस्तोंsoon यह द्वकार है जिहां दोस्तों आज मैं ये दवा बताने जाना हूं बहुत ही important है ध्यान से देख लिए दोस्तों इसकी में मरत बता रहा हुँ इस दवा एक दवा है जिसका नाम है Drax 25 DoSDIES ड्राक्स 25 जहान दोस्तों सκιन में ध्यांस देखें द्राक्स 25 पहली दवा है और दूसरी दवा है दोस्तों यहां दोस्तों यह दवा हुमियोपैथिक है यह दवा बिल्कुल ही सिफ है किसी को भी यदि चलाई जाया तो कोई भी साइड इफेक्ट नहीं आएंगे दोस्तों यह दवा बहुत अच्छी काम कर दियो दोस्तों दोस्तों ड्राक्स 25 पंदर पंदर बूत तीन टाइम लेना है पानी में मिला करके और आरम मिरोटिकम नेट्रो नेटम टैबलेट 3 अक्स जो है यह दो गोली सुबा दो गोली साम खाना खाने की आधे घंटे बाद खाना है दोस्तों यह दोनों दवा खाना खाने के आधे घंटे या एक घंटे बाद ली जा सकती है दोस्तों खाना खाने के तुरंत बाद इस दवा का सेवन ना करें कम से कम आधे या एक घंटे के बाद ही इस दवा का सेवन करें दोस्तों यहां दोस्तों यदि किसी का मासी घर्म आगे पीछे आ रहा है या समय से नहीं आ रहा है या ब्लीडिंग बराबर आ रहा है तो दोस्तों पेड़ू में दर्द हो रहा है बच्चेदानी में दर्द हो रहा है तो दोस्तों यह दवा बिल्कुल आप चलाइए और बहुत अच् दोस्तों मेरे नंबर पे आप फोन करके संपर्द कर सकते हैं दोस्तों मैं बच्चे दानी के लिए बहुत अच्छी अच्छी दवा का नारेज रखता हूं और आपको सही दिसा में सही समय पर सही सलाह देंगा दोस्तों आप जल्दिवाजी में आपरेशन ना करवाएं दोस् दोस्तों यदि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरू करें दोस्तों और यदि किसी को कोई कंफीजन हो तो इसके मेरा नंबर दिख रहा है इसके जरूर संपत करिए दोस्तों और दोस्तों वाकाई में ये दवा बहुत अच्छी ह बहुत अच्छी है बहुत अच्छी है दोस्तों इसको जरूर आप इस्तिमाल करें दोस्तों यदि बच्छेदानी की कोई भी गरबड़ी हो तो मुझसे फून करके आप सलाह ले सकते हैं दोस्तों ठीक है दोस्तों मैं चलता हूँ बस आज कर वीडियो यही तक नमस्क्रा जया है